नमस्ते दोस्तों, welcome back to your channel Global Outlook. हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक salt cavern based strategic oil reserve बनाने की कोशिश कर रहा है, जिसके लिए ईआईएल मतलब इंजीनियरिंग इंडिया लिमिटेड बोल के एक गवर्नमेंट ओन ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि एक कंसल्टेंसी फर्म है, जिसे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया है कि प्रोस्पेक्ट जगह को ढूँढने के लिए, और वो जगह प्रोबेबली राजस्थान में होगा, क्योंकि ये राजस्थान गुजरात ऐसा जगह है जहाँ पे ये salt बेस्ड कैवन बनाना मुमकिन है इंडिया में। फिलहाल इंडिया के पास तीन strategic oil रिजर्व है, लेकिन वो सारे एक रॉक बेस्ड कैवन में बना हुआ है। अभी ये रॉक बेस्ड कैवन क्या होता है या salt बेस्ड कैवन क्या होता है, इसको लेके हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन उसके पहले आप लोगों से जो रिक्वेस्ट मैं हरदम करता रहता हूँ वही करूंगा कि चैनल पे आए हैं तो kindly like share and subscribe your own channel Global Outlook. देखिए, आप लोगों का एक छोटा सा सब्सक्राइब और एक लाइक हम लोगों के मोटिवेशन को दुगना कर देता है। तो वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो kindly like and subscribe button को हिट जरूर करना। देखिए, इंडिया एक नेट इंपोर्टर है क्रूड oil का। इंडिया का जो 85% क्रूड oil रिक्वायरमेंट है वो ज्यादातर इंपोर्ट ही होता है। और प्रेजेंटली इंडिया के पास तीन strategic oil रिजर्व है, जो कि बेंगलुरु, पादूर और विशाखापट्टनम में मौजूद है। और आगे इंडिया उड़ीसा और पादूर में एक एक और strategic oil रिजर्व बनाने की कोशिश कर रहा है। फिलहाल इंडिया के पास जो 5.3 मिलियन मेट्रिक टन की strategic oil रिजर्व मौजूद है वो 9.5 डेज का रिक्वायरमेंट फुलफिल कर सकता है इंडिया का। लेकिन ये जो 9.5 डेज की रिक्वायरमेंट फुलफिल हो रहा है strategic oil रिजर्व से, ये इंडिया जैसे कंट्री के लिए सफिशियंट नहीं है। इसीलिए इंडियन गवर्नमेंट अभी ईआईएल मतलब इंजीनियरिंग इंडिया लिमिटेड बोल के एक कंसल्टेंसी फर्म को, जो कि गवर्नमेंट ही ओन करता है, उसे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया है कि प्रोस्पेक्ट जगह ढूँढने के लिए जहां पे इंडियन गवर्नमेंट एक salt cavern based oil reserve बना सके। इंडिया के पास जो अभी strategic oil रिजर्व मौजूद है वो सारे rock cavern based oil reserve है। अब ये रॉक कैवन क्या होता है? रॉक कैवन ऐसा होता है कि वो जमीन के अंदर एक्सकवेशन करके एक टनल जैसा बनाया जाता है। यहाँ पे आप तस्वीर पे देख सकते हो कि एक कैसा टनल बनाया गया है जमीन के अंदर, और इस टनल के अंदर जितना भी आपका oil है, जो strategic oil आप रिजर्व करना चाहते हो, यहाँ पे आप रिजर्व कर सकते हो। और जब जरूरत होगा तभी आप इस टनल से अपना oil को निकल सकते हो और उसको यूज कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक ये है, ये जो टनल है या फिर ये जो कैवन है, जो रॉक बेस्ड कैवन है, इसको बनाने के लिए बहुत ज्यादा खर्चा होता है, बहुत ज्यादा टाइम लगता है। लेकिन उसके उलट जो salt cavern based strategic oil reserve होता है वो बहुत ज्यादा इजी होता है बनाने में और उसमें खर्चा भी बहुत कम होता है। यहाँ पे इस पिक्चर में आप लोग देख सकते हो कि कैसे salt cavern based strategic oil reserve बनाया जाता है, मतलब कैसे salt cavern based strategic oil reserve होता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जमीन के अंदर नीचे यहाँ पे सारे salt मौजूद है। तो इस salt बेस्ड कैवन में क्या होता है कि ये जमीन के अंदर ड्रिल करके जहाँ पे salt का लेयर है जमीन के अंदर, वहां पे पानी डाला जाता है। पानी से क्या होता है कि जब आप salt के अंदर पानी डालोगे तो salt पानी में डिसॉल्व हो जाएगा और डिसॉल्व होके वो एक ब्राइन बनाएगा, जो salt वाटर होता है बेसिकली। तो अभी जब ये ब्राइन क्रिएट हो गया, वो ब्राइन को जब आप इजेक्ट करोगे, मतलब जब आप पंप आउट करोगे उस ब्राइन को जमीन के अंदर से, तो वहां पे आपको एक हॉलो जगह मिलेगा, मतलब वहां पे एक वैकेंट प्लेस आपको मिल जाएगा और उस वैकेंट प्लेस पे आप क्रूड oil को स्टोर कर सकते हो। और क्रूड oil का एक खास बात यह है कि जो ये salt है ना, salt क्रूड oil में ज्यादा डिसॉल्व नहीं होता है। मतलब क्रूड oil के कांटेक्ट में अगर salt आता है तो ये salt क्रूड oil में ज्यादा डिसॉल्व नहीं होता है। तो यहाँ पे एक नेचुरल प्रोटेक्शन बन जाता है, एक दीवार की तरह बन जाता है। तो इसलिए बहुत ही आसानी से आप वहां पे वो हॉलो प्लेस पे अपना क्रूड oil को रिजर्व कर सकते हो और जब भी जरूरत होगा वहां से अपना क्रूड oil को निकल के यूज भी कर सकते हो। और ये जो salt कैवन है ये रॉक कैवन के कंपेरिजन में बहुत ज्यादा चीप होता है। रॉक कैवन में आपको अंडर द ग्राउंड एक्सकवेशन करना पड़ता है, लेकिन salt कैवन में आपका जो एक्सकवेशन होता है वो ग्राउंड के ऊपर से ही एक्सकवेशन होता है। और ये एक्सकवेशन करके मतलब एक ड्रिल करके आप नीचे तक जाते हो जहां पे salt का लेयर है जमीन के अंदर, वहां पे पानी डाल के वो एक ब्राइन क्रिएट होता है। जब आप ब्राइन को इजेक्ट करते हो वहां पे एक कैविटी क्रिएट होता है, उस कैविटी में आप अपना क्रूड oil को स्टोर करते हो। देखिए यूएसए के पास वर्ल्ड में सबसे ज्यादा strategic oil रिजर्व मौजूद है। टोटल यूएसए के पास फोर strategic oil रिजर्व मौजूद है अंडरग्राउंड फैसिलिटी में, जिसका टोटल कैपेसिटी है 727 मिलियन बैरल। और अगर आप कंपेयर करोगे इंडिया से तो इंडिया के पास 5.3 मिलियन टन का कैपेसिटी मौजूद है, जो कि लगभग आता है आपका 39 मिलियन बैरल। और यूएसए के पास जो strategic oil रिजर्व मौजूद है वो सारे salt बेस्ड कैवन में ही बना हुआ है। ईआईएल मतलब इंजीनियरिंग इंडिया लिमिटेड ने डीप केबीबी बोल के एक जर्मन ऑर्गेनाइजेशन से पार्टनरशिप किया है। इस जर्मन ऑर्गेनाइजेशन के पास हर एक टेक्नोलॉजी मौजूद है इस तरह के काम के लिए। तो ये डीप केबीबी अभी हेल्प करेगा ईआईएल को ऐसा strategic oil रिजर्व बनाने के लिए। पहले ईआईएल का काम होगा ऐसा फील्ड मतलब ऐसे प्रोस्पेक्ट एरिया ढूंढने के लिए जहां पे ये strategic oil रिजर्व बनाया जा सके। तो इसके लिए प्रोबेबली राजस्थान एंड गुजरात के कुछ एरिया को कंसिडर किया जा रहा है, क्योंकि वहां पे अंडरग्राउंड सॉइल का एक जो लेयर होता है वो मौजूद है। देखिए आईईए का अगर माने मतलब इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, उनके रिकमेंडेशन को अगर माना जाए तो उनके मुताबिक हर एक कंट्री के पास मिनिमम 90 डेज का strategic oil रिजर्व मौजूद होना चाहिए, जो कि किसी भी तरह का नेचुरल कैलामिटीज या फिर वॉर लाइक सिचुएशन में उस कंट्री का मदद करेगा अपने एनर्जी सप्लाई को कंटिन्यू रखने के लिए। देखिए प्रेजेंटली जैसे कि मैंने पहले बात किया है कि इंडिया के पास 9.5 डेज का strategic oil रिजर्व मौजूद है, लेकिन ये जो strategic oil रिजर्व के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं वो सारे रॉक बेस्ड कैविन जो है इंडिया के पास वहां पे मौजूद है। लेकिन इसके अलावा भी इंडिया के पास जितना भी oil मार्केटिंग ऑर्गेनाइजेशन है उन लोगों का खुद का भी एक oil रिजर्व होता है, जिसे इंडियन गवर्नमेंट अपना strategic oil रिजर्व की तरह यूज कर सकता है। और माना यह जाता है कि इंडिया के पास जितना भी oil मार्केटिंग कंपनी है उनके पास जो टोटल oil रिजर्व है वो इंडिया के रिक्वायरमेंट को 64.5 डेज के लिए फुलफिल कर सकता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इंडिया के पास टोटल 74 डेज का strategic oil रिजर्व है, लेकिन अभी इंडिया इसको और ज्यादा बढ़ाने की कोशिश कर रहा है और इसके लिए इंडिया अभी रॉक बेस्ड कैवन के बदले salt बेस्ड कैवन की तरफ मूव कर रहा है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इजी टू यूज है, बनाने में टाइम कम लगता है और इसका कॉस्ट भी कम है रॉक बेस्ड कैवन के मुकाबले। तो आगे देखते हैं कि ये कब तक बन पाता है और ईआईएल को अपना प्रोस्पेक्टेड जगह कहाँ पे मिलता है इंडिया में। आगे इन फ्यूचर अगर इसके ऊपर कोई भी अपडेट आता है तो डेफिनेटली मैं एक वीडियो बनाऊंगा इसके ऊपर, लेकिन तब तक के लिए आप अपना थॉट्स अपना ओपिनियन शेयर कीजिए मुझे कमेंट सेक्शन में। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।